और कोरोना की वैक्सीन कोविशील्ड को दो खुराकों के बीच अब 12 से 16 हफ्ते के अंतराल को लेकर एक तरफ सवाल खड़े हो रहे हैं और दूसरी ही ओर वैक्सीन बनाने वाली मातृ कंपनियां एस्ट्राजेनेका ने भारत में कोविशील्ड के बीच जो है तीन महीने के अंतर को सही ठहराया है। बता दें, एस्ट्राजेनेका टीके ने क्लिनिकल परीक्षण के मुख्य जांचकर्ता ने कहा कि एक खुराक द्वारा उपलब्ध कराई गई सुरक्षा का स्तर टीका लगवाने के बाद दूसरे और तीसरे महीने में काफी बढ़ जाता है। बीते दिनों एक इंटरव्यू में प्रोफेसर एंड्रयू पोलार्ड ने कहा कि भारत और ब्रिटेन की अलग-अलग परिस्थितियां हैं और क्लाइमेट है, इसीलिए दोनों देशों में टीकाकरण नीति की तुलना नहीं की जा सकती। ऐसे में ऑक्सफोर्ड वैक्सीन समूह के निदेशक पोलार्ड ने कहा कि एक टीकाकरण नीति का लक्ष्य जल्द से जल्द अधिक संख्या में लोगों को टीके की कम से कम खुराक देना होता है। भारत में जो नीति अपनाई गई है वो बिल्कुल सही है। और इसी बीच दो महीने तक आईसीयू में कोरोना वायरस से जंग लड़ रहे दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में वरिष्ठ डॉक्टर रमेश कुमार की मौत हो गई है। शुक्रवार को देर शाम डॉक्टर रमेश कुमार ने अस्पताल के आईसीयू में दम तोड़ दिया है। बता दें, हड्डी रोग विशेषज्ञता को लेकर देश के जाने माने डॉक्टरों में से एक रमेश कुमार केंद्रीय हड्डी रोग संस्थान के प्रमुख भी रह चुके हैं। रीढ़ की हड्डी से जुड़ी विशेषज्ञ उन्हें प्राप्त है। इसके साथ ही डॉक्टर रमेश कुमार ने उनतालीस साल में हजारों सड़क दुर्घटनाओं में घायल हुए लोगों को नया जीवन दान दिया है। ऐसे में उनका नाम सौ से भी अधिक शोध प्रकाशित हो चुके हैं उनके नाम पर। और ऐसे में पिछले एक साल में ही कोरोना वायरस ने डॉक्टर रमेश कुमार की भांति कई चर्चित और अनुभवी चिकित्सकों को छीन लिया है। साल 2016 में धापो देवी नाम की 108 वर्षीय महिला को डॉक्टर रमेश कुमार की बदौलत ही चलना नसीब हो पाया था, क्योंकि बुजुर्ग अवस्था में और कूल्हे में समस्या होने के चलते महिला लंबे समय से बिस्तर पर ही थी। अधिक उम्र की चुनौतियों को स्वीकार करते हुए डॉक्टर रमेश कुमार ने कूल्हा प्रत्यारोपण करने के बाद तीन दिन में ही इन्हें बिस्तर से खड़ा कर दिया था। इस उम्र में यह देश का पहला ऐसा मामला था। रुक करेंगे अगली खबरों की ओर, जहां आपको बता दें कि इन पोस्टरों के सामने आने के बाद से ही राज्य की राजनीतिक एक बार फिर से गर्मा गई है। हालांकि भाजपा ने इनके लिए तृणमूल कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया है, लेकिन हाल ही की घटनाओं को ध्यान में रखते हुए भाजपा की लगातार तेज होती अंतर्कलह का नतीजा ये पोस्टर माने जा रहे हैं।
दरअसल मुकुल राय कैलाश के करीबी थे। उनके टीएमसी में शामिल होने के बाद ही कैलाश के खिलाफ भी पार्टी में आवाज उठ रही थी। दो मई को विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद से ही कैलाश बंगाल में उतरने उतने ही सक्रिय नजर नहीं आए। इसी दौरान वो एक बार भी कोलकाता नहीं आए हैं। चुनाव से पहले पार्टी के तमाम बैठकों में शामिल रहने वाले कैलाश ने उसके बाद किसी भी बैठक में वर्चुअली भी हिस्सा नहीं लिया। इसके अलावा वो खासकर बंगाल चुनाव के उसके नतीजे पर पत्रकारों से भी ज्यादा बात नहीं कर रहे हैं। विधानसभा चुनाव में पार्टी की हार के लिए प्रदेश नेताओं के एक गुट ने कैलाश को भी जिम्मेदार ठहराया था। वैसे भी पार्टी के पुराने नेताओं और कैलाश के बीच तालमेल की कमी की खबरें लगातार सामने आती रही हैं। ऐसे में नेताओं की नाराजगी की वजह यह है कि कैलाश की मुकुल रॉय को टीएमसी से बीजेपी में लेकर आए थे। मुकुल राय के टीएमसी में लौटने के बाद विरोध के स्वर अब अचानक तेज हो गए हैं।